एक साल में छः महीना ही खेती करते थे बरसात वाला, और बरसात का पानी जो रहता था उसी से हम लोग सब्जी कुछ उगाते थे। तो उसी उसके बाद बाकी छः महीना हम लोग बाजार से खरीद के लाते थे। यानी कि सप्ताह में पाँच छः सौ रुपया खर्चा हो जाता था पूरा सौदा लगा के। सब्जी दो तीन सौ का लेते थे और लाते थे और रखते थे, तो रात भर ठीक रहता, सुबह गल जाता था। पहले जब मेरी बड़ी बेटी थी उस टाइम खाना कमी था, चार बार खाना है तो दो ही बार खाते थे, तीन बार यानी। तो जब बड़ी बेटी हुई तो उस टाइम मेरा बहुत दिक्कत हुआ था।
हम लोग दीदी को पूरी तरह समझाने का प्रयास किए कि दीदी ये पोषण और स्वास्थ्य है क्या। छोटा सा पोषक वाटिका से हमारा ये पोषण और स्वास्थ्य दोनों जुड़ा हुआ है। अगर सुधार आ जाए गाँव में तो हमारे लिए बहुत अच्छा है। कि हम लोग महिलाएं खुद को अपने छोटा सा डेढ़ का प्लॉट रहता है और घर के आगे या पीछे जो भी प्लॉट मेरा है उसमें आराम से जाके जहाँ देख रहे हैं कि पानी का जमाव कहाँ होना चाहिए, जलकुंड कहाँ बनेगा, पानी का बचत, पानी की बचत से हम कैसे छोटा सा पोषण वाटिका कर सकते हैं। और सा प्लॉट लेकर हम लोगों ने खुद का दीदी से बताकर हम लोगों पोषण वाटिका छोटा सा बना लेते हैं। अब बनाने के बाद उसमें आठ बेड बनाकर सुंदर ढंग से आठ प्रकार की सब्जी भी लगाते हैं।
दो वर्ष से पोषक वाटिका कर रहे हैं। तो फिर हम लोग को पहले ट्रेनिंग यहाँ मिला, जैसे कि वीडियो दिखाया कि पोषक वाटिका करने से क्या फ़ायदा है, क्या क्या लाभ मिलेगा। तो हम लोग उसी अनुसार से ट्रेनिंग मिला। फिर सीआरपी दीदी जो है वो साथ में आई और बताई कि कैसे कैसे करना है, क्या क्या लगाना है, इसमें क्या लाभ है और इसमें क्या आपका सुधार होगा। तो वही सब देखे और पोषण वाटिका शुरू किए। पहले एक ही सब्जी एक ही दाल बनाते थे, और अभी जो हो गया हम लोग का अपना बाड़ी में है अभी पोषक वाटिका, तो उसमें हम लोग डेली तोड़ के और साग हो गया, भिंडी का भुंजिया हो गया, बैंगन का हो गया, न तीन तीन से चार तरह से सब्जी बना के अपना मनपसंद भरपेट खाना खाते हैं, बच्चों को भी खिलाते हैं। यानी परिवार में हम लोग अपना ये पोषक वाटिका करके बहुत खुश है कि हम लोग बीमारी से भी दूर हैं और शरीर भी स्वस्थ है और हमको बाजार जाने का टेंशन नहीं रहता है कि हमको सब्जी लाना है। जो भी है मेहनत, यानी कि अपना घर का सामने का है, तो जब भी समय मिला तब भी हम जाके अपना थोड़ा सा मेहनत कर लिए। लगाना ही बहुत आसान है और खाना भी बहुत अच्छा है। जैसे कि हमारे शरीर को अलग अलग पोषक तत्व चाहिए, उसी तरह से हम अपना पोषक वाटिका में अलग अलग से अलग अलग तरह से सब्जी लगाए हैं और वो अपने खाते हैं और बच्चों को भी खिलाते हैं। यानी हम भी स्वस्थ, मेरा परिवार भी स्वस्थ।
तो अगर गर्भवती माँ है या धात्री माँ है, उसको तो खान पान पर विशेष ध्यान देना है, अपने ऊपर और अपने बच्चे ऊपर। इसके लिए मेरा कहना यह है कि हर एक दीदी अपना सबका थोड़ा थोड़ा जगह है या ज़मीन है तो उसमें पोषक वाटिका करें और सब्ज़ी उपजाएँ और खाएँ।